आज हम बात कर रहे हैं एक स्मॉल कैप कंपनी CEAT के बारे में, जो टायर का बिजनेस है और मोर देन सिक्सटी ईयर्स का ह्यूज एक्सपीरियंस है। हम सब लोगों को पता है यहाँ पे तीन चार प्लेयर है टायर इंडस्ट्री की। अगर हम बात करते हैं एम आर एफ जिसमें मार्केट लीडर है, CEAT है, जेके टायर है, अपोलो टायर है। तो CEAT में मैंने भी पोजीशन बनाई है और अगर आप मेरे diamond membership के मेंबर हैं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिला होगा। हमने कल के दिन में ही लगभग सवा बारह सौ के लेवल पे माल उठाया है। आज कंपनी के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके Q2 के रिजल्ट्स भी आए हैं जो कि अच्छे बिल्कुल भी नहीं हैं, लेकिन फिर भी नीचे के लेवल से काफ़ी रिकवर कर गया है शेयर ये। हालांकि ये कल के दिन में अच्छा खासा इसमें गिरावट था। इसके साथ ही मैं आपसे बैलेंस शीट भी डिस्कस करूंगा जिसमें कर्जे की भी दिक्कत मुझे लगती है, इसलिए स्मॉल कैप कंपनी है तो अपने पोर्टफोलियो का मेरे अकॉर्डिंग दो से तीन परसेंट बहुत हो गया इस शेयर के लिए। इससे ज़्यादा हमारा इसमें इन्वेस्ट करना ठीक नहीं रहेगा। अगर हमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करनी है तो हम मार्केट लीडर एम आर एफ के साथ जा सकते हैं जिसका share price more than eighty thousand है। अब अगर हम कंपनी की बात करते हैं तो मार्केट कैप है बावन सौ चालीस करोड़ का, एक स्मॉल कैप साइज़ की कंपनी है। करंट प्राइस देखते हैं तो बारह सौ छियानवे है एंड अपने वन ईयर हाई से देखते हैं लगभग अभी भी ये पच्चीस छब्बीस परसेंट डिस्काउंट पे मिल रही है और हमने भगवान की दुआ से इस पे माल उठाया है थर्टी परसेंट डिस्काउंट पे। तो ऊपर से अच्छे लेवल पे करेक्ट हो गया है ये और नीचे से देखते हैं तो हालांकि पच्चीस तीस परसेंट चल चुका है। पी रेशियो काफ़ी अट्रैक्टिव है, लगभग फिफ्टीन का। बुक वैल्यू लगभग आठ सौ उन्नीस है। डिविडेंड काफ़ी अच्छा देता है, more than one percent. R O R O C लगभग फोर्टीन फिफ्टीन के अराउंड है। इसका अगर हम पाँच साल का चार्ट देखते हैं कंपनी का तो इसने कोई भी रिटर्न बना के हमें नहीं दिया है, तो इसने हमारे वेल्थ को डिस्ट्रॉय ही किया है पिछले पाँच सालों में, अगर हम इन्फ्लेशन को भी कंसिडर करते हैं तो। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि अभी इस लेवल से यहाँ पे खोने के लिए बहुत लिमिटेड हमारे पास है यहाँ पे, क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि इसका मैक्सिमम स्टॉप लॉस जो मुझे लगता है हज़ार ग्यारह सौ के आसपास लगता है। अगर हज़ार के आसपास आएगा तो हम इसमें क्वांटिटी और ऐड करके इंक्रीज करेंगे, क्योंकि यहाँ से अगर ईवी की भी हम बात करते हैं, इलेक्ट्रिकल व्हीकल की, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल की, तो उसमें भी अगर वो हो या ना हो उसके इम्प्लीमेंटेशन में although it will take two three four years, जब हमारा इंडिया पूरा ही रेवोल्यूशनरी यहाँ पे चेंज होगा, जो हम ट्रेडिशनली गाड़ी को चेंज करके अब यहाँ पे ईवी व्हीकल चलाएंगे तो उसमें तीन चार पाँच साल लगेंगे। लेकिन हम टायर कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो तीन साल लगे छः साल लगे, लेकिन हमारी ट्रेडिशनल गाड़ी तो चल ही रही है। तो हम उस, आ, उस मॉडल पे बेट लगा रहे हैं जो कि एवर ग्रोथ है, मतलब एवर ग्रोइंग सेक्टर है, ताकि ट्रेडिशनल गाड़ी चले, ईवी चले, लेकिन टायर का यूज़ तो उसमें गाड़ी में होगा ही होगा। और अगर हम पी वैल्यूएशन की बात करते हैं तो ये भी मुझे अट्रैक्टिव लगता है। पाँच साल का एवरेज वैल्यूएशन लगभग सिक्सटीन का आता है और ये भी हमें केवल फोर्टीन पॉइंट सिक्स यानी अपने फाइव इयर्स के एवरेज वैल्यूएशन से भी डिस्काउंट पे अभी हमारे को मिल रहा है। और लॉन्ग टर्म चार्ट हम देख लेते हैं तो वो मुझे इसका पॉजिटिव लगता है।
हालांकि पिछले पाँच सालों में कोई इसने रिटर्न बना के नहीं दिया। देख सकते हैं आप, आज से पंद्रह साल पहले लगभग नब्बे रुपये का शेयर हुआ करता है, तो उस लेवल से लगभग हमें अच्छा खासा फिफ्टीन मल्टीपल का जंप ये दिखा चुका है शेयर। इसके बाद अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करते हैं, आप यहाँ पे कंपैरिजन भी देख सकते हैं। Balakrishna M R F eighty thousand plus का शेयर है अभी एम आर एफ का। तो ये सारे ही शेयर अच्छे, ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा अच्छा है कोई ख़राब है, लेकिन सीएट में मैंने अभी पोजीशन बनाई है। टायर कंपनी में आज डिस्क्लोजर में बता दूं, केवल एक ही कंपनी सीएट है मेरे पास। वीडियो थोड़ा लंबा आठ दस मिनट का जरूर हो सकता है, लेकिन आप पूरा वीडियो देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगा कि कंपनी में आपको पोजीशन बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए। मैनेजमेंट की सैलरी भी मुझे काफ़ी पॉजिटिव लगती है। आपको मैं बता दूं, लगभग साढ़े ग्यारह करोड़ की सैलरी है मैनेजमेंट की, आउट ऑफ कंपनीज एक्ट जो सीलिंग है बावन करोड़ की। लेटेस्ट अगर हम इसका रिजल्ट देखते हैं तो रेवेन्यू यहाँ पे इंक्रीज हुआ है अगर हम क्वार्टर क्वार्टर की बात करते हैं। नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है अगर हम क्वार्टर क्वार्टर की बात करते हैं। लेकिन जैसे ही हम ये comparison last year same quarter यानी सितंबर 2020 से करते हैं तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट ड्रास्टिकली डिक्रीज हुआ है 77% से। जी हाँ, यहाँ पे आप देखेंगे सितंबर में जो इसका नेट प्रॉफिट था 182 करोड़ का, वो अब केवल 42 करोड़ है। हालांकि यहाँ पे रेवेन्यू थोड़ा सा ज़रूर बढ़ा है 2000 करोड़ से लगभग 2400 करोड़ का। तो नेट प्रॉफिट में अच्छा खासा यहाँ पे डाउनफॉल देखा गया, इसलिए भी शेयर प्राइस में हमने करेक्शन देखी थी, लेकिन हालांकि उसमें रिकवर अब हो गया। मैं अपना लाइव पोर्टफोलियो भी आपको दिखाऊंगा। पिछले पाँच सालों में कोई शेयर प्राइस ने रिटर्न नहीं दिया, लेकिन अगर हम नेट प्रॉफिट देखते हैं तो यहाँ आप देख सकते हो तीन सौ इकसठ करोड़ से यहाँ पे लगातार गिर रहा है नेट प्रॉफिट, और मार्च 21 में देखते हैं यहाँ पे ये इंक्रीज हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि नेट प्रॉफिट बिल्कुल भी नहीं बढ़ा है, नेट प्रॉफिट बढ़ा है थोड़ा सा, लेकिन शेयर प्राइस ने कोई भी रिटर्न बना के नहीं दिया है। और वहीं पे जो सेल लगभग अंठावन सौ करोड़ का था मार्च 17 में, वो अब बढ़ के लगभग छिहत्तर सौ करोड़ हो गया है। तो टॉप लाइन यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, बॉटम लाइन में थोड़ा सा अभी up and down up and down चल रहा है। तो आने वाले समय में मुझे लगता है ये अच्छा रिटर्न हमें बना के दे सकता है। बैलेंस शीट देखते हैं तो कर्जे की दिक्कत मुझे कंपनी में लगती है। स्मॉल कैप साइज की कंपनी है, पाँच हज़ार करोड़ का मार्केट कैप, उसमें इक्कीस सौ करोड़ का डेट है कंपनी पे। तो लगभग इसका अगर हम खर्चा देखते हैं डेट का तो 180 करोड़ के आसपास इंटरेस्ट की पेमेंट कंपनी करती है, तो वो एक अच्छा खासा ह्यूज अमाउंट है। और अपने टोटल साइज का लगभग यहाँ पे 35% कंपनी के पास रिजर्व्स है, और बोरोइंग्स की दिक्कत तो है ही जो मुझे इसमें लग रही है पिछले तीन चार सालों से। तो अगर हम इंटरेस्ट भी देख लेते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे 177 करोड़ का यहाँ पे इंटरेस्ट दिया है मार्च 21 में, उससे पहले मार्च 20 में 179 करोड़ का इंटरेस्ट, सॉरी मार्च 20 में एक सौ चौवन करोड़ एंड मार्च 21 में 179 करोड़, और ट्रेलिंग 12 मंथ में भी देखते हैं 177 करोड़ का इंटरेस्ट हो गया है। तो इंटरेस्ट की दिक्कत लगती है। और अपने टॉप लाइन से देखते हैं तो लगभग हज़ार करोड़ का नेट प्रॉफिट रहता है, उसमें से लगभग 18% तो ये इंटरेस्ट में ही निकाल देते हैं। तो ये एक नेगेटिव न्यूज़ ज़रूर है, मतलब नेगेटिव पॉइंट ज़रूर है कंपनी के लिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज हुई है, ये भी एक यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट मुझे लगा, जो पहले 51 था अभी लगभग 47 हो गया है। एफ I I D I देखते हैं तो पहले बाईस एंड टेन था, वो अभी बढ़ के लगभग तेईस और तेरह हो गया है। लेकिन अगर पिछले तीन चार क्वार्टर की यानी एक साल की हम बात करें तो डी I I लगातार यहाँ पे माल बेच रहे हैं और पब्लिक यहाँ पे माल खरीद रही है, क्योंकि जैसे जैसे शेयर का प्राइस ऊपर से नीचे आता है तो मैं आपको हमेशा बताता हूँ पब्लिक की होल्डिंग वहाँ पे बढ़ती ही रहती है, सौ में से 95 टाइम्स। अब मैं अपनी अपना लाइव आपको दिखा देता हूँ पोर्टफोलियो जो मैंने इसमें बाइंग करी है। देख सकते हैं 1226 के लेवल पे हमने बाइंग करी थी आ, कल के दिन यानी ट्यूसडे को, और क्लोजिंग हुई है बारह सौ छियानवे पे। तो इंट्राडे बेसिस पे ही हमें अच्छा खासा यहाँ पे गेन मिल रहा था लगभग सिक्स परसेंट का। लेकिन मैं आपको बताता हूँ swing trading में हम एटलीस्ट टेन परसेंट के लिए शेयर को अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं और इंट्राडे तो हम यहाँ पे कभी नहीं करते हैं। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया मेरा diamond membership तो ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे ज्वाइन बटन है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट अभी भी लाइव है। नीचे हमारी टीम का कॉन्टैक्ट नंबर है, पता कर सकते हैं how you can get this fifty percent discount. Diamond membership में मैं आपको बता दूं लगभग मंथली हम लोग फोर्टी टू फिफ्टी ट्रेड्स लेते हैं swing trading के लिए, ten fifteen twenty thirty forty days के लिए। और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी मैं आपको इसमें बताता हूं जो मंथली लगभग टेन टू फिफ्टीन मैं आपसे शेयर करता हूं, जहां पे हमने पोजीशन बनाई है। वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार विजिट कर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे।